Hello everyone, welcome back to the channel shitesh commerce tutorial. Friends, ये आपके gst का सेकेंड लेक्चर है जिसमें आपको 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq question बताऊंगा। और उससे पहले आपको बता दूं कि बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर हम सुने हैं कि एग्जाम पैटर्न में कुछ बदलाव होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने पहले भी लेक्चर में बताया था और अभी भी बता रहा हूं कि ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे नोटिफिकेशन आता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा और उम्मीद भी है कि ज्यादा कोई बदलाव नहीं होना है, केवल मिड टर्म और एंड टर्म पेपर जो है एक साथ होने वाले हैं, बाकी कोई बदलाव का अभी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, आपका क्वेश्चन नंबर 31 है, ठीक है, और फर्स्ट लेक्चर को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। कर निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु gst बिल के अंतर्गत शामिल नहीं होगी? Which of the following goods will not be covered under the GST bill? तो कह रहा है कि कुकिंग गैस, तो फ्रेंड्स इस पर gst जो है नहीं लागू होता है, लीकर यानी शराब पर भी नहीं लागू होता है, और पेट्रोल डीजल पर भी लागू नहीं होता है। तो यहां पर डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा, ऑल ऑफ the above, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 32 है, gst द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कर समाप्त हो जाएगा? Which of the following tax will be abolished by the GST? तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि gst लागू होने से जो भी पुराने इनडायरेक्ट टैक्सेस थे वो एबोलिश्ड हो जाएंगे। तो यहां पर कौन-कौन से इनडायरेक्ट टैक्सेस है वो एबोलिश्ड हो जाएगा, तो चलो देखते हैं। पहले लिखा है सेवा कर यानी सर्विस टैक्स, तो फ्रेंड्स ये जो है इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, तो ये जो है एबोलिश्ड हो जाएगा, ठीक है, gst लगने पर। निगम कर दिया है तो डायरेक्ट टैक्स है, आयकर ये भी डायरेक्ट टैक्स, और धन कर यानी ये भी डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, तो इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। अभी भी इनकम टैक्स आपने फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ा होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 है, निम्नलिखित में से कौन से कर दर gst के तहत लागू नहीं है? Which of the following tax rate is not applicable under the GST? तो फ्रेंड्स आपको बता दूं, मैंने पहले भी बताया था कि 5% जो है आपका gst का रेट है, 12% है और 18% है, 28% है। बताइए इसमें से कौन सा इसमें नहीं है? तो आपका डी वाला इसमें नहीं है, तो आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा। ये gst का रेट नहीं है, gst के अंतर्गत ये रेट जो है एप्लीकेबल नहीं है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, gst किस प्रकार का कर है? What kind of tax is GST? तो फ्रेंड्स gst जो है डायरेक्ट टैक्स नहीं है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। इनडायरेक्ट टैक्स है यानी अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है, चलिए अप्रत्यक्ष कर है, तो बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। और डायरेक्ट टैक्स जो होता है इनकम टैक्स होता है।
क्वेश्चन नंबर 38 है आपका, एचएसएन कोड का मतलब है, एचएसएन कोड स्टैंड फॉर, तो एचएसएन कोड का फुल फॉर्म होता है हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर, ठीक है। और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि ये जो है 6 डिजिट का यूनिफॉर्म कोड होता है, 6 डिजिट का यूनिफॉर्म कोड होता है। ये 6 डिजिट आप याद भी रखिएगा क्योंकि हो सकता है, अ, एमसीक्यू में पूछा भी जा सकता है। तो 6 डिजिट का जो यूनिफॉर्म कोड होता है जो क्लासिफाई करता है 5000 प्लस प्रोडक्ट को, जिसे दुनिया भर में जो है एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 39 है, एसएसी का मतलब है, एसएसी स्टैंड फॉर, तो फ्रेंड्स आपको बता दूं सर्विसेज अकाउंटिंग कोड्स, और ये जो है यूज किया जाता है क्लासिफाई करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए, डिटर्मिनेशन करने के लिए, मेजर करने के लिए अप्लीकेबिलिटी ऑफ GST, ठीक है। तो आपका ये वाला ऑप्शन सही है, फुल फॉर्म पूछा है तो ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन नंबर 40 है, भारत को GST का तरीका मिल गया, यानी India has got mode of GST. तो फ्रेंड्स आपको बता दे दोहरी GST यानी डबल GST का, ठीक है, आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स। ये जो GST का जो मॉडल है डबल GST का, ये कनाडा से लिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 41 है, जीएसटी का मतलब है, जीएसटी स्टैंड फॉर, तो इसका फुल फॉर्म होता है goods and service tax network, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 42 है, GST के तहत कर योग्य घटना क्या है, what is taxable event under GST. तो फ्रेंड्स सप्लाई ऑफ गुड्स ये भी सही है, सप्लाई ऑफ सर्विसेज ये भी सही है, तो सबसे बेस्ट आंसर आपका C, supply of goods and services, ये दोनों इसमें आ जा रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 है, केंद्रीय GST के लिए राष्ट्रपति की सहमति कब प्राप्त की गई, when president assent was obtained for central GST. तो सेंट्रल GST, ठीक है, सेंट्रल GST, तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है 12 अप्रैल 2017, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44 है, अप्रत्यक्ष कर लगाया जाता है यानी indirect tax is levied on, तो फ्रेंड्स गुड्स एंड सर्विसेज पर, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज पर, ठीक है, तो गुड्स सर्विसेज और यहाँ पे दोनों आ जा रहा है, इसलिए ये सी वाला ऑप्शन सही होगा। और इनकम जो है ये इनकम टैक्स लिवाइड होता है, ये डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 है, दिए गए विकल्पों में से अप्रत्यक्ष करों को पहचानिए। Identify the indirect taxes from the given option. तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं, ए ऑप्शन में दिया हुआ है तो ये इनडायरेक्ट टैक्स है आपका GST, वेल्थ टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स ये तो डायरेक्ट टैक्स है, यहाँ पर भी GST इनडायरेक्ट टैक्स है, इनकम टैक्स ये डायरेक्ट टैक्स है, सर्विस टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स है। चलिए तो ये पूर्ण रूप से जो है इनडायरेक्ट टैक्स इसमें से कोई भी नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, ये जो है इनडायरेक्ट टैक्स है, ये डायरेक्ट टैक्स है, ये भी डायरेक्ट टैक्स है और ये भी डायरेक्ट टैक्स है। चलिए कस्टम ड्यूटी ये इनडायरेक्ट टैक्स है, एक्साइज ड्यूटी इनडायरेक्ट टैक्स है, सर्विस टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स है। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, ठीक है, डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। कस्टम ड्यूटी का, अ, हिंदी में बोलते हैं सीमा शुल्क, और एक्साइज ड्यूटी को बोलते हैं उत्पाद शुल्क या निर्माण शुल्क, और सर्विस टैक्स सेवा कर, ठीक है। तो डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 46 है, GST अधिनियम के तहत लगाए जाने वाले कर की दर को कौन अधिसूचित करेगा? तो यहां पर ऑप्शन है, अ, क्वेश्चन है who will notify the rate of tax to be levied under CGST act. तो सीजीएसटी एक्ट का है ना, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के रिकमेंडेशन पर जो है GST council, central government as per recommendation of क्या GST काउंसिल, तो GST काउंसिल के रिकमेंडेशन पे सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 47 है, भारत के पहले GST परिषद के अध्यक्ष कौन थे? Who was the first GST council chairman of India? तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो थे जब GST लागू हुआ था उस समय अरुण जेटली, ठीक है, लेट अरुण जेटली। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 है, शून्य रेटेड आपूर्ति में शामिल है, जीरो रेटेड सप्लाईज इंक्लूड। तो फ्रेंड्स आपको बता दें यहां पर जो एक्सपोर्ट करते हैं, अ, गुड्स एंड सर्विसेज को कहां पर, अ, एस ई जेड में, ठीक है, एस ई जेड में। तो यहां पर गुड्स एंड सर्विसेज जो है क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं एस ई जेड में, यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन में, ठीक है। तो और ये वो वस्तुएं होती हैं जो रोजमर्रा की जिंदगी में यूज की जाती है, ठीक है। तो यहां पर जो है डी वाला ऑप्शन सही होगा, बोथ ए एंड सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, निम्न में से कौन व्यक्ति के अंतर्गत शामिल है, यानी which of the following is included in a person. तो पर्सन में कौन कौन शामिल किया जाता है फ्रेंड्स? तो आपका एनी फर्म, कोई भी फर्म, कोई भी कंपनी और कोई भी व्यक्ति, ठीक है। डी वाला ऑप्शन आपका सही है।
क्वेश्चन नंबर 50 है, निम्न में से कौन कुटुंब, कुटुंब में शामिल है? निम्न में से कौन कुटुंब में शामिल है, यानी which of the following is included in a family. तो फ्रेंड्स आपको बता दें फैमिली के अंतर्गत हस्बैंड वाइफ, ठीक है, husband wife, mother father, all of this. तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन को बदला भी जा सकता है, डी वाला ऑप्शन सही होगा, लेकिन इसको कुछ और तरीके से ही पूछा जा सकता है, इसलिए मैं पूरा बता देता हूं कि जीएसटी, जो फैमिली में शामिल करते हैं उसमें किसको किसको, हस्बैंड वाइफ, बच्चे, ठीक है, और माता पिता यानी mother father, grand father grand mother यानी दादा दादी, और भाई बहन, ब्रदर एंड सिस्टर, यानी इनको जो है GST के अंतर्गत शामिल किया जाता है। जब ये देखिए हस्बैंड वाइफ और चिल्ड्रेन तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है, लेकिन मदर फादर और ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर और ब्रदर एंड सिस्टर ये तब आएंगे जो फुल्ली डिपेंडेंट है, ठीक है, ssc के ऊपर, ठीक है, करदाता के ऊपर, तो जो है ये फैमिली के डेफिनेशन के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। तो डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 51 है, समझा गया, यहां पर होना चाहिए, समझा गया निर्यात कौन सी धारा में अधिसूचित है? ठीक है, समझा गया निर्यात कौन सी धारा में अधिसूचित है? In which section is deemed export notified. तो आपका जो सेक्शन है 147, 147। क्वेश्चन नंबर 52 है, निम्न में से कौन सा संघ राज्य क्षेत्र नहीं है, यानी which of the following is not a union territory. ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको बता दें दिल्ली और पांडुचेरी जो है विधानसभा वाले केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इन्हें राज्य भी माना जाता है, ठीक है। और बाकी के जो है अंडमान निकोबार हुआ, द्वीप समूह हुआ, लक्षद्वीप हुआ, नगर हवेली हुआ, दमन और दीव और क्या चंडीगढ़, ये सभी के सभी जो हैं ये केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें यहां पर जो अभी नाम मैंने बोला उसमें से पटना तो बिल्कुल नहीं आता, मैं इसलिए पूरा नाम बता दिया कि आपको ये याद रहेगा तो क्वेश्चन बदला भी जा सकता है, ठीक है। तो पटना जो है ये केंद्र शासित जो है यानी यूनियन टेरिटरी के अंतर्गत नहीं आता, ठीक है। तो आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 53 है, इनपुट कर संबंधित है, यानी input tax is related to, तो ये आपका केंद्रीय कर यानी सेंट्रल टैक्स, राज्य कर स्टेट टैक्स, एकीकृत कर यानी इंटीग्रेटेड टैक्स, और यह सभी। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा, यह सभी, ठीक है। जब भी हम कोई गुड्स परचेज करते हैं या सर्विसेज परचेज करते हैं तो उस समय जो हम टैक्स पे करते हैं, चाहे सीजीएसटी पेड कर रहे हो, चाहे एसजीएसटी पेड कर रहे हो, चाहे आईजीएसटी पेड कर रहे हो, इनपुट टैक्स पे करते हैं, ये इनपुट टैक्स होता है हमारे लिए, ठीक है, उसमें हम पे करते हैं। जो हम पे करते हैं वो क्या होता है, इनपुट टैक्स होता है, और जो हम रिसीव करते हैं वो आउटपुट टैक्स होता है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हम, अ, कोई गुड्स परचेज कर रहे हैं तो हमें मान लीजिए विद इन स्टेट कर रहे हैं तो हमें सीजीएस, अ, इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी देना होता है। अगर वही, अ, आउटसाइड स्टेट हम परचेज कर रहे हैं तो क्या होगा, हमें इनपुट आईजीएसटी पे करना होगा, ठीक है। चलिए, तो आपका डी वाला ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 54 है, निम्न में से किसे GST देना होता है? Who among the following has to pay GST? तो फ्रेंड्स आपको बता दूँ, यहाँ पर आपको मैन्युफैक्चरर को भी, अ, GST पे करना पड़ता है, रिटेलर्स को भी पे करना पड़ता है, कंज्यूमर को भी करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है, अ, D all of the above. लेकिन क्या होता है ना कि जो मैन्युफैक्चरर होता है, जो GST पे करता है, वो, अ, होलसेलर से रिसीव, रिसीव कर लेता है, ले लेता है, और होलसेलर रिटेलर से वसूल लेता है, और रिटेलर फाइनली कंज्यूमर से वसूल लेता है। तो इसका मतलब जब भी इनडायरेक्ट टैक्स यानी GST की बात करते हैं तो इसका बर्डन जो फाइनली जो है कस्टमर पे यानी कंज्यूमर पे पड़ता है, ठीक है। आपका आंसर यहां पर जो सही होगा होगा D all of the above, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 55 है, माल की अंतरराज्य आपूर्ति पर कौन से कर लगाए जाते हैं? What are the taxes levied on intra state supply of goods? तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले भी, पहले वाले वीडियो में ही बता दिया था कि इंट्रा स्टेट सप्लाई पर जो है आपको सीजीएसटी एंड एसजीएसटी पे करना होता है और इंटर स्टेट सप्लाई पर आईजीएसटी पे करना होता है, ठीक है। तो सी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 56 है, आईजीएसटी लेवी लगाई जाती है यानी IGST levy can be levied. तो फ्रेंड्स आपको बता दूं कि ये सेंटर द्वारा लगाया जाता है, यानी आपका ए वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 57 है, एक व्यक्ति के पास एकाधिक व्यवसाय होने पर पंजीकरण की आवश्यकता होती है। A person is having multiple business require registration. एक व्यक्ति के बाद पास जो है, अ, एक से अधिक व्यवसाय हैं तो उसको रजिस्ट्रेशन की कौन से रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता पड़ेगी? तो भाई ईच बिजनेस के लिए जो है रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता पड़ेगी, यानी सेपरेटली, यानी प्रत्येक बिजनेस के लिए अलग-अलग GST रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, ठीक है। तो बी वाला ऑप्शन आपका सही है। 58 है, धन का मतलब है मनी मीन्स। तो यहां पर इंडियन लीगल टेंडर आ जाता है आपका, भारतीय कानूनी संविदा निविदा, ये जो है आपके मनी के अंतर्गत आता है। विदेशी मुद्रा भी आती है, foreign currency, cheque, promissory note जो है प्रतिज्ञा पत्र जिसे बोलते हैं, ये भी आता है, ठीक है। और तो यहां पर डी वाला ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी, all of the above.
क्वेश्चन नंबर 59 है, गैर कर योग्य क्षेत्र का अर्थ है नॉन टैक्सेबल टेरिटरी मींस, तो कर योग्य क्षेत्र से बाहर, आपका ये वाला ऑप्शन सही होगा, आउटसाइड टैक्सेबल टेरिटरी, यानी कर योग्य क्षेत्र से बाहर, गैर कर योग्य क्षेत्र का अर्थ होता है non taxable territory means outside taxable territory. Last question है आज का, केंद्रीय GST के लिए राष्ट्रपति की सहमति कब प्राप्त की गई? When president assent was obtained for central GST। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, अभी अभी मैंने बताया है, तो आपका 12 अप्रैल 2017 होगा। तो आपका क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वेट करिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you.